Hello student, Chavda sir lecture के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। प्रिबोर्ड परीक्षा कक्षा बारहवीं विषय जीव विज्ञान के प्रश्न पत्र का हल हम आप लोगों के सामने लेके आए हैं। संपूर्ण हम हल हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से देने वाले हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को क्लिक करें, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को आसानी से मिल जाए। तो आइए शुरुआत करते हैं जीव विज्ञान कक्षा बारहवीं। आप विशेष रूप से मेरा निवेदन है, अगर आपने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। विशेष एक बात और ध्यान दे बच्चे, उन्होंने लगातार यूट्यूब चैनल के माध्यम से जब आप लोग इनके आंसर लिख रहे हो तो यूट्यूब चैनल की विश्वसनीयता को भी आप लोग जांचें परखें, क्योंकि बहुत सारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से गलत आंसर दिए जा रहे हैं। हमारी कोशिश है हम सारे आंसर वेरीफाइड बुक वगैरह से और पूरा नॉलेज होने के बाद ही उस आंसर को देते हैं। उसमें समय इसीलिए लग रहा है, हम लेट भी इसीलिए हो रहे हैं और हमारे वीडियो भी ज्यादा एक साथ नहीं डल पा रहे हैं। पर आप लोग विशेष ध्यान रखें, अगर आपको थोड़ा भी किसी आंसर पे डाउट लगता है किसी और के इसमें से लिखते हो आप लोग, तो मैं तो पूरा वेरीफाई करके दे रहा हूं आपको। पर अगर आप या आपकी कोई फ्रेंड अन्य यूट्यूब चैनल से लिख रहे हैं तो एक बार आंसर को थोड़ा सा टच कर लेना कि ऐसा नहीं हो कि वो उस विषय से हटके ही आप आंसर लिख दो, क्योंकि कुछ न कुछ तो भी लिख रखा है। देखिए खैर अब यूट्यूब चैनल है ये तो सब अपनी अपनी बातें होती है, पर हम आप लोगों को सारे आंसर बिल्कुल सटीक अवेलेबल कराने की कोशिश कर रहे हैं। तो आप लोग बने रहिए हमारे चैनल पे और बेल आइकॉन को क्लिक कर लें सब्सक्राइब करने के बाद, जिससे आपको अन्य विषयों के नोटिफिकेशन आराम से मिल जाए। परीक्षा निपटने के बाद हम एक एक क्वेश्चन को, एक एक विषय के क्वेश्चन को अथवा सहित समझेंगे, पर परीक्षा में थोड़ी जल्दबाजी है इसलिए हम थोड़ा वीडियो ये बायोलॉजी का फास्ट बनाने वाले हैं, थोड़ी समय की कमी भी है इसलिए, ठीक है। तो आइए शुरुआत करते हैं ऑब्जेक्टिव से। तो आइए शुरुआत करते हैं। प्रश्न नंबर पहला, निम्नलिखित कथनों के लिए सही विकल्प चुनकर लिखिए। और पहला वाला है, मैं लगातार आपको आंसर बता देता हूं। पहले में आएगा द्विलिंगी, दूसरे में आएगा योजी, फिर 400, फिर आएगा टीटी, फिर आएगा एजी, you sorry UG, फिर आएगा आपका ए वाला। और यहां तक आप नोट कीजिए। इसके बाद जो सातवां है उस सातवें में आएगा एक समान होता है, पहले वाला एक समान पढ़ा जा सकता है। तो ये सात हमारे हो गए। अब देखते हैं रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो देखिए पहले में अधिकांश पौधों में अंडाशय वो बीजांड को विकसित करते हैं, बीजांड में विकसित होते हैं। मेंडल द्वारा दो नियम दिए गए थे। इसके बाद आएगा ऐसी ग्रंथि, अंतर्स्रावी ग्रंथि जो जन्म के समय बड़ी किंतु बढ़ती उम्र के साथ छोटी हो जाती। जो थर्ड वाले का आंसर आएगा वो आएगा थाइमस। थाइमस ग्रंथि ऐसी अंतर्स्रावी ग्रंथि होती है जो जन्म के समय बड़ी किंतु बढ़ती उम्र के साथ छोटी हो जाती है। नेक्स्ट देखते हैं, दूध से दही का निर्माण सूक्ष्म जीवी की सहायता है, तो ये आएगा, यहां पे आएगा, इसमें आएगा लैक्टो बेसिलस, सॉरी लैक्टोबैसिलस। जीएमओ का पूरा नाम, जीएमओ का पूरा नाम होता है तो जे सॉरी जीएमओ का पूरा नाम होगा जेनेटिक मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। नेक्स्ट है ऐसे जंतु जो तापमान के व्यापक परास को सहन कर सकते हैं क्या कहलाते हैं? तो वो कहलाते हैं वातावरण कुल जीव, मतलब जिनको कोई इफेक्ट नहीं होता है तो कहलाता है वातावरण कुलन जीव, वातावरण वातावरणाकुल जीव। मानव जनसंख्या का अध्ययन वो कहलाती है डेमोग्राफी, डेमोग्राफी। तो ये हमारे रिक्त स्थान हो गए। इसके बाद सही जोड़ी देखते हैं, और सही जोड़ी में पहला आएगा आपका, जो पहली सही जोड़ी है, देखिए लिम्फोसाइट्स लसिका आएगा इसका। दूसरा जैव उर्वरक, उसमें आएगा nostoc and Anabaena. Biogas, biogas methane होती है, आपको पता ही होगा। इंसुलिन, इंसुलिन जो है चौथे नंबर वाला, उसका आएगा हमारा दो पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं। बीटी पांचवा वाला आएगा बेसिलन, बेसिलस थुरिनजिएसिस और एलाइजा तकनीक यह आएगा रोगों की प्रारंभिक पहचान और सहोपकारिता यह आएगा प्लस प्लस संबंध। तो ये सातों जोड़ी हो गई हमारी। इसके बाद है एक वाक्यों में उत्तर देखते हैं। एक वाक्यों में उत्तर, तो पहला एक वाक्य में उत्तर है, एक प्रारूपी आवर्त बीजीय भ्रूण कोश कितने केंद्रीय का सॉरी कितने केंद्रकीय और कितने कोशिकीय होते हैं? तो देखो सात कोशिकीय और आठ केंद्रक होते हैं। सात कोशिकीय और आठ केंद्रक। तो हम केंद्रकीय की जगह आप पूरा लिख लेना, मैं खाली शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं। केंद्रकीय आठ और कोशिकीय सात, आप लिख देना आठ केंद्रकीय और सात कोशिकीय। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, जल निषेचन के बाद बने युग्मज में एक से एक गुणसूत्र होते हैं, तो यह युग्मज किस लिंग के भ्रूण को विकसित करते हैं? तो ये मादा लिंग को विकसित करते हैं। इसके बाद है, डाउन सिस्टम में किस नंबर के गुणसूत्र का त्रिसूत्रता प्रदर्शित करते हैं? तो यहां पे आएगा आपका इक्कीसवें गुणसूत्र का, इक्कीसवें गुणसूत्र को प्रदर्शित करते हैं। नाभिकीय अम्ल आरएनए का पूरा नाम, तो उसका नाम होता है ribose, ribose nucleic acid, ribonucleic acid English में लिख सकते हैं, हिंदी में लिखेंगे तो राइबोज न्यूक्लिक अम्ल, राइबोज न्यूक्लिक अम्ल। जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किए जाने वाले एक साइनोबैक्टीरिया का नाम, तो उसका जो नाम होता है साइनोबैक्टीरिया का वो होता है आपका राइजोबियम। जैव उर्वरक के रूप में प्रयुक्त होने वाला एक साइनोबैक्टीरिया है, तो इसका आंसर आएगा राइजोबियम, राइजोबियम। कवक व उच्च श्रेणी के पादपों की जड़ के बीच सहजीवी संबंध क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है माइक्रोराइजा, माइक्रोराइजा। और लास्ट है, परितंत्र के प्रत्येक पोषक स्तर पर कितने प्रतिशत ऊर्जा का प्रवाह होता है? तो दस प्रतिशत ऊर्जा का प्रवाह होता है, दस प्रतिशत। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर पांच, अलैंगिक और लैंगिक जनन में अंतर।
तो अलैंगिक लैंगिक जनन में अंतर देखते हैं। तो ये आपकी स्क्रीन के सामने दिख रहा है अलैंगिक और लैंगिक जनन में अंतर। फटाफट नोट कर लीजिए आप लोग इसको। इसके बाद देखते हैं प्रश्न नंबर छठा, स्वपरागण और परपरागण में अंतर। ये हो गया आपका स्वपरागण और परपरागण में अंतर, स्वपरागण और परपरागण में अंतर। इसके बाद देखते हैं हम अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सात। तो प्रश्न नंबर सात है, जो अपरा के दो कार्य, अपरा क्या करता है? भ्रूण के पोषण में सहायक होता है और मां के रक्त में उपस्थित पोषक पदार्थ अपरा द्वारा जो बच्चा होता है पेट में उसके अंदर रक्त को प्रोवाइड करता है और अपरा भ्रूण के श्वसन और उत्सर्जन में मदद करता है। तो ये प्रश्न नंबर सातवें का उत्तर हो गया। इसके बाद देखते हैं प्रश्न नंबर आठवां। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं प्रश्न नंबर आठ, मेंडल के प्रभाविता के नियम को परिभाषित कीजिए। तो ये प्रश्न नंबर आठ हो गया हमारा, मेंडल के प्रभाविता का नियम। मेंडल के प्रभाविता का नियम दिया है, उसमें उदाहरण लिया है मटर के पौधे का। इसको फटाफट आप नोट कर लीजिए। प्रश्न नंबर नौवां देखते हैं, अनुलेखन के परिभाषित कीजिए या कोडान किसे कहते हैं। तो प्रश्न नंबर जो नौवां है वह आपकी स्क्रीन के सामने दिख रहा है। प्रश्न नंबर नौवे का आंसर आप लोग नोट कर लीजिए। डीएनए में उपस्थित अनुवांशिकी सूचनाओं का एमआरएनए में पहुंचना या डीएनए में एमआरएनए का निर्माण होना, वो क्या कहलाता है? अनुलेखन कहलाता है। इसके बाद देखते हैं प्रश्न नंबर दसवां। देखिए अल्कोहल के दो कुप्रभाव बताए हैं। तो अल्कोहल पे आप लोग खैर जानते ही हो अल्कोहल के कुप्रभाव क्या होंगे। एक तो स्पष्ट दिखाई नहीं देना, तंत्रिकीय पेशी की क्रियाओं पर नियंत्रण में कमी, मस्तिष्क रक्त स्राव, हृदयघात में मृत्यु की स्थिति तक भी हो जाती है। तो ये अल्कोहल के दुष्प्रभाव हो जाएंगे, आपके कुप्रभाव में आ जाएगा। देखिए अल्कोहल का एक दुष्प्रभाव ये भी लिख सकते हैं कि मनुष्य की स्मरण शक्ति खत्म कर देता है। ठीक है, अगला प्रश्न है मनुष्य में विषाणु जग जनित दो रोगों के नाम। तो मनुष्य में विषाणु जनित दो रोगों के नाम इन्फ्लुएंजा, बड़ी माता और डेंगू, ये आ सकते हैं। इन्फ्लुएंजा, बड़ी माता और डेंगू। नेक्स्ट क्वेश्चन है जीन क्लोनिंग, जीन गन किसे कहते हैं और जीन क्लोनिंग किसे कहते हैं? क्लोनिंग किसे कहते हैं? जीन क्लोनिंग। तो हम इसका जीन क्लोनिंग वाले का आंसर आप लोगों को बता रहे हैं कि जीन क्लोनिंग किसे कहते हैं। किसी जीन या डीएनए खंड का किसी संवाहक में प्रविष्टीकरण करने पर, ये वाला जो आंसर है आप ये लिख सकते हो।
ये जो आंसर है आप इसमें नोट कर सकते हो, जिन क्लियरिंग। इसके बाद है प्रश्न नंबर अगला, प्रश्न नंबर तेरह, शुक्राणु और अंडाणु जनन में अंतर। तो ये आपका हो जाएगा शुक्राणु जनन और अंडाणु जनन में अंतर, शुक्राणु जनन और अंडाणु जनन में अंतर। ये हमारा प्रश्न नंबर तेरह कंप्लीट हुआ। प्रश्न नंबर चौदह देखते हैं, मनुष्य में हीमोफीलिया रोग का कारण और प्रभाव या डीएनए का उंगली छापन क्या है, इसकी उपयोगिता, इन दोनों में से एक आंसर हम बता रहे हैं। प्रश्न नंबर पंद्रह में देखिए, प्रश्न नंबर पंद्रहवा डीएनए, डीएनए सॉरी प्रश्न नंबर चौदह, डीएनए छापत उंगली छापत क्या है, डीएनए उंगली छाप क्या है, ये प्रश्न नंबर चौदहवें का आंसर है। इसके पहले हमने तेरहवें का प्रश्न का आंसर आप लोगों को दे दिया था। इस प्रश्न नंबर चौदहवें का आंसर आप लोग देखिए, उसका सिद्धांत, उपयोगिता सब इसके अंदर दे रखी है, पूरा डिटेल के साथ हम इसकी उपयोगिता भी बता देते हैं आप लोगों को। ये इसकी उपयोगिता हो जाएगी, इसकी तकनीकी प्रक्रिया के पद भी इसके अंदर आ गए हैं। तो ये हमारा हो गया डीएनए का उपयोगिता वाला पूरा। इसके बाद बात करते हैं प्रश्न नंबर पंद्रह की। देखिए प्रश्न नंबर पंद्रहवा, प्रतिजैविक के तीन लक्षण लिखिए। प्रतिजैविक के तीन लक्षण हमने दे दिए। एक तो जीवाणु को मारकर उनकी वृद्धि संक्रमित, वृद्धि को संक्रमित होने से कमी कर देता है वो। प्रतिजैविक को, प्रतिजैविक जीवाणुओं को मारकर उनकी वृद्धि संक्रमित कर देते हैं, मतलब कम कर देते हैं। प्रतिजैविकों का विषाणुओं पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है और प्रतिजैविक जीवाणुओं में कोशिका भित्ति के संश्लेषण को बाधित करते हैं। इसके बाद है प्रश्न नंबर सोलह, जन्म दर, मृत्यु दर और लिंग अनुपात। तो अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है जन्म दर, मृत्यु दर और लिंग अनुपात। तो मैं आपको मेरे नॉलेज से इसका आंसर बता देता हूं कि जो जन्म दर होती है, जन्म दर वाले आंसर में आपको लिखना है कि इकाई समय में, इकाई समय में किसी जनसंख्या, किसी जनसंख्या उत-, जनसंख्या द्वारा उत्पन्न कुल नए, जनसंख्या द्वारा उत्पन्न कुल नए नए सदस्यों की संख्या को, सदस्यों की संख्या को को जन्म दर कहलाती है। देखिए जितने बच्चे पैदा होंगे कुल जनसंख्या के मान से वो क्या कहलाएगी, जन्म दर कहलाएगी। और जन्म दर बराबर वार्षिक जन्म बटे, ये फॉर्मूला भले ही रहने दीजिए आप लोग। मृत्यु दर में भी ऐसा ही हो जाएगा कि इकाई समय में किसी समष्टि द्वारा मरने वाले जीवों की औसत संख्या क्या कहलाती है, मृत्यु दर कहलाती है। और लिंग अनुपात वो मैंने आपको समझाने की दृष्टि से बता दिया था, आंसर तो हमारे पास लिखा हुआ है, थोड़ा सा जन्म वाले में गड़बड़ थी इसलिए मैंने समझा दिया आप लोगों को। मृत्यु वाले में वही लिखा है किसी समष्टि में, या समष्टि का मतलब होता है इकाई समय, ठीक है, एक इकाई समय में व्यक्ति के मृत्यु की दर की संख्या क्या, क्या कहलाती है, मृत्यु दर कहलाती है, ठीक है। लिंगानुपात भी ऐसा ही होगा। तो ये आपका जो प्रश्न नंबर 16 होता है वो यहाँ पे निपटता है। इसके बाद देखते हैं डीएनए और आरएनए में अंतर, डीएनए और आरएनए में अंतर देखेंगे। तो ये हो गया आपका प्रश्न नंबर जो 17 है, डीएनए और आरएनए में अंतर। तो ये प्रश्न नंबर 17वां आप लोग कंप्लीट नोट कर लीजिए यहां से, डीएनए और आरएनए में अंतर। इसके बाद देखते हैं प्रश्न नंबर 18, प्रश्न नंबर 19। देखिए प्रश्न नंबर 18, प्रश्न नंबर 18 प्लास, प्लाज्मिड डीएनए और गुणसूत्रीय डीएनए में अंतर लिखना है। तो ये चार पांच अंतर हमने आपके सामने दे रखे हैं, आप उन पांचों अंतर को लिख सकते हो। और अंतिम प्रश्न पारिस्थितिक पिरामिड, तो वो भी आपकी स्क्रीन के सामने में हम लेके आ रहा है। और इसी के साथ हमारा जो बायोलॉजी का पेपर है वो खत्म हो जाएगा अगले प्रश्न के साथ। अगर आपने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक कर लें, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। Chavda sir lecture YouTube channel, Amoral coaching classes, Mahidpur city, जिला उज्जैन, मध्य प्रदेश के द्वारा कमलेश चावड़ा सर के माध्यम से आप लोगों को ये वीडियो अवेलेबल कराए जा रहे हैं। हम कोशिश करते हैं हमारे कोई भी क्वेश्चन में गड़बड़ नहीं हो, फिर भी कोई क्वेश्चन में अगर गलती होती है तो क्योंकि बायोलॉजी सब्जेक्ट मेरा नहीं है, बहुत मैंने अलग-अलग माध्यम से ये क्वेश्चनों का आंसर अवेलेबल कराया आप लोगों को। हाँ, मेरा दावा है फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स में एक भी गलती नहीं होगी। मैथ्स का वीडियो भी हम डालने वाले हैं, हिंदी इंग्लिश के में भी कोई भी गलती हमने नहीं की है, इसलिए आप लोग थोड़ा सा अगर इसमें कहीं वैसे गलती होना का सवाल नहीं है, मैंने बहुत कोशिश की है कि कहीं भी गलती नहीं हो, ठीक है। बट आप लोगों से मेरी उम्मीद है आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अंतिम प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 19। तो ये प्रश्न नंबर उन्नीस आपकी स्क्रीन के सामने, पिरामिड, पारिस्थितिक पिरामिड की परिभाषा लिखिए, कितने प्रकार के होते हैं। तो पारिस्थितिक पिरामिड की परिभाषा दे रखी है और ये तीन प्रकार के होते हैं, जीव संख्या का शंकु, जीव भार का शंकु और ऊर्जा का शंकु। इसी के साथ आप लोगों का वीडियो समाप्त होता है। मुझे मैथ्स का वीडियो भी आज ही बनाना है, इसलिए हमने इसको बहुत ज्यादा लंबा भी नहीं खींचा है, क्योंकि समझाने का विषय यहाँ पे अभी हमारे पास था नहीं। हम मैथ्स का वीडियो तैयार करने वाले हैं, इसलिए आपका वीडियो यही समाप्त करते हैं। अगले वीडियो का इंतजार कीजिए। भौतिक और रसायन बिल्कुल बहुत शानदार वीडियो देने वाला हूं मैं फिजिक्स और केमिस्ट्री के आप लोगों को, इसलिए उनका इंतजार कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद।